हेलो नमस्कार, मैं Dr.Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे EMRS की जो वैकेंसी निकली हुई है उसके हिंदी विषय के सिलेबस के ऊपर, यानी पीजीटी हिंदी विषय के सिलेबस पर हम बातचीत करेंगे। सिलेबस पर मैं विस्तार से बात करूं उसके पहले मैंने इस भर्ती के विज्ञापन के ऊपर बातचीत किया था, तो वहाँ पर आप सभी के कुछ कमेंट्स आए हुए थे जिस पर कि मैं चाहता हूँ कि थोड़ी सी बात कर लूँ। पहली बात तो ये है कि कुछ विद्यार्थी कह रहे हैं कि टीजीटी का फॉर्म कब तक आएगा या फिर इसमें टीजीटी है कि नहीं है। तो जो विज्ञापन में बातें हैं उन पर हमने विस्तार से बातचीत किया था। ये फॉर्म केवल पीजीटी के लिए ही इस बार निकला हुआ है। टीजीटी का जब भी उनकी उन्हें ज़रूरत पड़ेगी तो फॉर्म आएगा। तो जो चीज़ें सामने हैं उस पर आपको फोकस करना चाहिए, ठीक है। दूसरा प्रश्न आप लोगों का ज़्यादातर ये पूछा जा रहा है फीस को लेकर। फीस में मैंने थोड़ा सा उत्साहवश कह दिया कि S C, S T, O, P W D के लिए फीस नहीं है, तो ये अच्छी पहल है। लेकिन अगर दूसरे पक्ष के दृष्टिकोण से हम देखें तो जहाँ पर जनरल कैटेगरी ओबीसी के लिए पंद्रह सौ रुपये फीस है, तो उसके मुकाबले इसको अच्छी पहल नहीं माना जा सकता। लेकिन हर जगह आपको Anuraj Hindi Academy जैसे लोग नहीं मिलेंगे जो कि हमेशा निःशुल्क, चाहे वो ग्रामीण क्षेत्र के बच्चों के लिए हो, चाहे शहरी क्षेत्र के लिए हो, चाहे वो किसी भी जाति धर्म समाज का हो, मैंने जितनी भी चीज़ें यहाँ पर आप लोगों को दी वो निःशुल्क दी, तो बहुत कम लोग ऐसे होते हैं। अब ये वैकेंसी जब निकली है तो इसमें जनरल कैटेगरी और ओबीसी से इतनी फीस क्यों ली जा रही है मुझे नहीं मालूम। एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी के लिए क्यों जीरो रुपये है, हो सकता है कि कोई राजनीतिक कारण भी हो, ठीक है। अब इस पे तो केवल विचार विमर्श ही किया जा सकता है। तो हमने उत्साहवश अच्छी पहल कर दिया, उसको मैं वापस लेना चाहूँगा। बाकी ये अगर देखा जाए तो समानता के दृष्टिकोण से फीस के हिसाब से ठीक नहीं है, आ, कुछ न कुछ फीस होनी ही चाहिए, ठीक है ना। तो एक चीज़ है। तीसरा प्रश्न आप लोगों का ये था कि जो हमने विषय में बातचीत किया था कि पार्ट सिक्स में आपको आ, जो लैंग्वेज है उसमें चालीस परसेंट आपको लाना है, तो धड़ाधड़ आप लोगों ने कमेंट्स करना शुरू कर दिया कि सर ये हिंदी और अंग्रेजी दोनों को मिलाकर लाना है या फिर अलग-अलग? तो इसमें देखिए 40% लिखा है, ईच लैंग्वेज लिखा हुआ है। तो ईच का मतलब है कि हर भाषा में, चाहे हिंदी हो चाहे इंग्लिश, दोनों में आपको 40% लाना है। और जहाँ तक आप जान रहे हैं कि 10-10 सवाल रहेंगे, टोटल 20 क्वेश्चन है, तो इसमें आपको हर इसमें दोनों पेपर में 4-4 सवाल हल करने हैं, मतलब टोटल 20 में 8, ठीक है ना। तो इस हिसाब से आपके 40% हो जाएंगे। इस चीज़ को ध्यान में रखना है। तो इतना तो आप लोग कर लेंगे, मुझे पूरी उम्मीद है। एक क्वेश्चन आप लोगों का और है, और सिलेबस में जब देख रहा हूं तो इसमें कई विद्यार्थी कमेंट्स किए हुए थे कि इसमें क्या सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी आएंगे, हमें लिखना भी होगा। तो जब मैं पेपर देख रहा था तो लगा कि इसमें लिखना भी है, और पहले भी हमने जिक्र किया कि एक तो ओएमआर सीट पर आधारित आपका एग्जाम होगा, दूसरा इसमें लिखा है पेन पेपर भी लिखा हुआ था। तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है कि हो सकता है कि इसमें आपको सब्जेक्टिव तौर पर भी कुछ प्रश्न दिए जाएंगे। जब सिलेबस हम देखेंगे तो उसके हिसाब से और क्लियर होगा। तो आपको ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों तरीके से इस परीक्षा की तैयारी करनी है। तो ये तीन चार क्वेश्चन थे जिन पर कि मुझे लगा कि सिलेबस से पहले बातचीत कर लेना चाहिए, क्योंकि आप लोगों के मन में बहुत सवाल आते हैं और बताने वाला एक व्यक्ति अगर मेरे चैनल से आप लोग जुड़े हैं तो इतने सवाल हैं कि उनको पढ़ना और देखना, इसके बाद जरूरी सवालों का उत्तर देना बहुत जरूरी है। एक सवाल आया, एक विद्यार्थी ने लिखा कि महिलाओं के लिए ये वैकेंसी ठीक है कि नहीं, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि ये आदिवासी बहुल एरिया में रहेगा, मेन सिटी के आउटर में रहेगा, तो महिलाएं यहाँ सेफ रहेंगी कि नहीं, और उनको आवास में जो भी आवासीय ये विद्यालय है तो वहाँ पर इनको रहने का मौका मिलेगा कि नहीं, ये सेफ है कि नहीं, सेफ्टी के हिसाब से। तो देखिए, करता ना जो मरता ना क्या करता, एक कहावत आपने सुनी होगी। इस बेरोजगारी के दौर में जो भी वैकेंसीज आ रही हैं, कोशिश पहले ये कीजिए कि आप उसमें अपनी भागीदारी कीजिए। बाकी आज के ज़माने में जो आने जाने के साधन हैं पर्याप्त हो गए हैं, सड़कें भी ठीक ही ठाक हो गई हैं, तो आप चाहें तो मेन सिटी में रहकर भी नौकरी पे अपने जा सकते हैं। अब तो मैंने देखा है कि जितनी महिलाएं तुरंत नौकरी पाती हैं और तुरंत स्कूटी भी खरीद लेती हैं, तो आत्मनिर्भरता बढ़ती जा रही है। अब धीरे धीरे स्कूटी से फोर व्हीलर पर भी जा रही हैं। तो मैं इसलिए नहीं आपको मना करूंगा कि ये आपके लिए सेफ है कि नहीं है, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए अब उत्तर प्रदेश में है तो वहाँ पर तो सेफ्टी की पूरी गारंटी भी ली जाती है, बाकी अन्य राज्यों में भी कुछ यही स्थिति है। और दुर्घटना तो कहीं भी घट सकती है, नई दिल्ली जैसे जगहों पर भी घट सकती है, तो उसके लिए बहुत कुछ ऐसा नहीं है कि सेफ्टी की वजह से आप फॉर्म न भरें। तो उम्मीद है कि इस प्रश्न का जवाब भी आप सभी जान गए होंगे। अब चलते हैं, हम बात करते हैं सिलेबस के ऊपर। सिलेबस आप देख रहे हैं पीजीटी हिंदी दिया गया है, और जब मैं सिलेबस को देख रहा था तो मुझे लगा कि इसको कोई प्रूफ रीडिंग भी नहीं किया है, बहुत सारी इसमें गलतियां हैं। ऐसे लग रहा है कि हिंदी का सिलेबस बनाया गया और तुरंत इसको पीडीएफ फाइल में चेंज कर दिया गया। लेकिन हम लोग तो वैसे नहीं हैं, ज़रूर गलतियों को पकड़ते हैं और सत्य तक पहुंचने की कोशिश करते हैं कि असली में सही क्या है, गलत क्या है, ठीक है ना। तो आप देखेंगे जो मैं बात कर रहा हूँ, पीजीटी हिंदी का जो यहाँ पर सिलेबस दिया गया है, खंड क दिया गया है, इसमें लिखा गया है इतिहास एवं साहित्य। अब इतिहास क्या है? हिंदी साहित्य का इतिहास है, ठीक है, और साहित्य हिंदी का जो भी साहित्य है, ये खंड क हो गया। फिर नीचे दिया गया है हिंदी साहित्य के इतिहास का विस्तृत अध्ययन। अब ये वाक्य आप देखेंगे तो आपके दिमाग में तुरंत एक थोड़ा सा फैलाव होगा कि सीमित अध्ययन नहीं करना बल्कि विस्तृत अध्ययन करना है। मुझे बार-बार वही छत्तीसगढ़ का सिलेबस याद आता है, उसमें लिखा था कि सामान्य अध्ययन। जब सामान्य अध्ययन लिखा था तो इसका पेपर बहुत कठिन बना दिया था। मैं बात कर रहा हूं 2017 में जो एग्जाम हुआ था, जिसमें मेरा सिलेक्शन हुआ था, बाद में मैं दूसरी जगह चला गया। तो यहाँ पर तो पहले ही लिख दिया गया है कि हिंदी साहित्य के इतिहास का विस्तृत अध्ययन, यानी कि आपको अलर्ट रहना है। अब उसमें भी कुछ इन्होंने सब टॉपिक यानी उप टॉपिक बनाए हुए हैं कि आदिकाल से रीतिकाल तक हमें क्या पढ़ना है। और जब आप सिलेबस देखेंगे तो आपको लगेगा कि हमने बहुत सारी चीज़ें पहले ही पढ़ रखी हैं, क्योंकि ये परीक्षा है, हिंदी विषय है, तो इसका एक सिलेबस तो रहेगा ही, और ऐसा सिलेबस रहेगा जिससे कि आपका पहले से ही परिचय रहेगा, बहुत कुछ नया नहीं रहेगा, बस आपको सिलेबस से परिचय प्राप्त करना है। अब इसमें लिखा गया है आदिकाल से रीतिकाल, इसके अंतर्गत कालगत परिस्थितियां एवं साहित्य पर उसका प्रभाव, प्रत्येक युग के साहित्य की प्रमुख प्रवृत्तियां, प्रमुख रचनाकार एवं उनकी रचनाएं, साहित्यिक विशेषताएं, भाषा शैली।
अब ये टाइप करने वाले के पास इतना भी समय नहीं है कि या तो डैश दे या खड़ी पाई दे, भूल गया है वो। लेकिन हमें ध्यान में रखना है कि आदिकाल से लेकर रीतिकाल तक कि हमें कालगत परिस्थितियों को पढ़ना है। अगर आपके पास यूजीसी नेट की किताब होगी या फिर आप परीक्षाओं की तैयारी कर ही रहे हैं तो किस कोई ना कोई किताब आप रखे ही होंगे। मैं यही मानकर चल रहा हूं कि आपके पास किताबें होंगी, तो वो सब टॉपिक आपको यहाँ पर मिल जाएगा। बाकी जो चीजें हैं यहाँ पर मैं तो बताऊंगा ही। प्रत्येक युग के साहित्य की प्रमुख प्रवृत्तियां, आदिकाल, भक्तिकाल, भक्तिकाल में भी जो शाखाएं हैं उनकी, फिर रीतिकाल की प्रवृत्तियां आपको पढ़ना है। प्रमुख रचनाकार, तो जब मैं बोल रहा हूं प्रमुख रचनाकार तो आपके दिमाग में तुरंत खटखट खटखट एक सीढ़ी नुमा बन रहा होगा कि आदिकाल के प्रमुख रचनाकार कौन है, भक्तिकाल के प्रमुख रचनाकार कौन है और रीतिकाल के प्रमुख रचनाकार कौन है। प्रमुख की बात की जा रही है। फिर उनकी रचनाओं के बारे में आपको अपने दिमाग में रखना है। साहित्यिक विशेषताएं, भाषा शैली, तो साहित्यिक विशेषताएं जो हैं वही प्रमुख प्रवृत्तियां भी हैं, तो एक दूसरे से जुड़ी हुई। अब आदिकाल में भी इन्होंने बता दिया है कि हमें किन कवियों को विशेष तौर पर ध्यान में रखना है। तो आदिकाल में बता दिया चंद बरदाई, चंद बरदाई पर हमने बात किया, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, पृथ्वीराज रासो को ध्यान में रखते हुए किया था, तो ये आपका काम हो गया। अमीर खुसरो पर भी हमने बातचीत कर लिया है, ये आपके दूसरे कवि हो गए आदिकाल में। विद्यापति पर विचार विमर्श हमने कर लिया है। इस परीक्षा की तैयारी करते समय भी हम करेंगे, लेकिन आपको गाइडेंस के तौर पर बता दूं कि पहले से ही इन कवियों पर बातचीत हो चुकी है। अगर आप इस परीक्षा के अलावा कोई फॉर्म नहीं भरे हैं तो चैनल पर जाकर तुरंत देखना शुरू कर दीजिए, जिससे कि आपको लाभ मिलना शुरू हो जाएगा और आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। तो आदिकाल में आपको इन्हीं तीन कवियों को पढ़ना है, यही प्रमुख रचनाकार है। अब भक्ति काल की बात करें तो भक्ति काल में इन्होंने बताया कि निर्गुण भक्ति धारा, ज्ञान मार्गी शाखा, प्रेम मार्गी शाखा के अंतर्गत आपको कबीर, दादू, रैदास, नानक, जायसी और कुतुबन को पढ़ना है। तो ये छह कवि हैं। आप लोग नोट करते जाइए कि कुल कितने प्रमुख कवियों को पढ़ना है। आदिकाल में तीन बता दिया और भक्ति काल में आप देख रहे हैं छह, नौ हो चुका है। सगुण भक्ति धारा के अंतर्गत भी राम भक्ति शाखा, और देखिए यहाँ पर क्या गलती इन्होंने किया है, मैंने इस शब्द को कभी नहीं सुना था, आप लोग सुने होंगे तो मुझे नहीं मालूम है। यहाँ पर वैष्णव भक्ति होना चाहिए था, ठीक है, ये मिस्टेक्स है।
तो इसके अंतर्गत हमें पढ़ना है तुलसीदास, केशवदास, सूरदास, मीराबाई, अष्ट छाप के जितने भी कवि हैं उनको पढ़ना है। तो कुल मिलाकर यहाँ पर देख रहे हैं कि प्रमुख पांच कवि हैं और प्लस जो आठ कवि हैं उसमें सूरदास भी आ ही जा रहे हैं। तो एक तरीके से बढ़ती हुई संख्या इन लोगों की नौ प्लस पाँच प्लस आठ, आप लोग अपने हिसाब से गिनते जाइए, नहीं तो फिर टाइम लग जाएगा। रीतिकाल, अब रीतिकाल में हमें किन किन कवियों को पढ़ना है। रीतिकाल आप जब भी पढ़ना शुरू करते हैं तो तुरंत ध्यान में रखते हैं कि रीतिबद्ध कवि, रीतिसिद्ध कवि, रीतिमुक्त कवि है। तो उसमें देव को पढ़ना है, घनानंद को पढ़ना है, बिहारी, मतीराम, सेनापति, भूषण, पद्माकर। तो आदिकाल से लेकर रीतिकाल तक इन कवियों को पढ़ना है, ठीक है ना। तो मैं बढ़ती हुई संख्या में इसमें जोड़ ही देता हूं, नौ पाँच चौदह, आठ बाईस सात, उनतीस तीस कवियों को हमें पढ़ना है जो कि प्रमुख तौर पर। और इन कवियों के बारे में ऐसा नहीं है कि आपने इसके पहले कभी नहीं पढ़ा है, पढ़ा है बस, क्योंकि हर परीक्षा परीक्षा होती है, कितनी भी आप तैयारी कर कर जाएं परीक्षा से डर लगता है। और इसीलिए लाला श्रीनिवास दास ने एक उपन्यास लिखा, परीक्षा गुरु। परीक्षा को गुरु माना गया है, तो जाहिर सी बात है कि उसी हिसाब से हमें तैयारी करना है मानसिक रूप से। अब हम बात करते हैं कि आधुनिक काल में क्या पढ़ना है। आधुनिक काल में बताया गया कि युगीन परिस्थितियां, सेम आप वही देख रहे हैं कि इसमें भी आदिकाल की युगीन परिस्थितियां, साहित्यिक पृष्ठभूमि, मुख्य विचारधारा, मुख्य साहित्यकार, साहित्यिक रचनाएं, विशेषताएं, भाषा शैली, ठीक है। भारतेंदु युग में भारतेंदु को, भारतेंदु हरिश्चंद्र को, बाल मुकुंद गुप्त को, बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन को, इनको पढ़ना है। देखिए, क्योंकि मैंने बताया ना आपको कि सिलेबस जब तैयार किया गया है तो ये भी नहीं ध्यान में रखा गया है कि क को हमें नीचे खींच कर लाना चाहिए था इसके साथ में। अब जो भी बनाने वाला है बहुत जल्दी में बना दिया है इसको, लेकिन हमें इसको देखना है, समझना है। देखिए, आधुनिक काल की जब भी बात की जाती है तो परिस्थितियां तो आएंगी ही, साहित्यिक पृष्ठभूमि भी, विचारधारा, जैसे कि आप आगे पढ़ेंगे छायावाद, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, नई कविता, तो ये सारी जितनी भी कविताएं हैं किसी न किसी विचारधारा से प्रभावित रही हैं, तो उनको जोड़कर यहाँ पर बातें हमें पढ़नी है। भारतेंदु युग में बता दिया गया कि आपको भारतेंदु हरिश्चंद्र को पढ़ना है, बा-, बाल मुकुंद गुप्त को पढ़ना है। ये वही बाल मुकुंद गुप्त है, जैसे मैंने नाम लिया होगा तुरंत आपके दिमाग में आ गया होगा शिव शंभू के चिट्ठे।
ठीक है, हालांकि इनको द्विवेदी युग में रखा जाता है। यहाँ पर अगर बालकृष्ण भट्ट होते तो ये ज्यादा सही रहता। चीजों को आप समझिए, देखिए यहाँ पर, इसीलिए मैं कहता हूं कि किसी भी परीक्षा के सिलेबस को देखना काफी जरूरी है। बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, ठीक है ना, तो ये तीन ऐसे साहित्यकार हैं जो कि भारतेंदु युग से रिलेटेड है। द्विवेदी युग में डैश भी नहीं दिया यहाँ पर, महावीर प्रसाद द्विवेदी को पढ़ना है, श्रीधर पाठक, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, मैथिली शरण गुप्त, ये चार साहित्यकार हैं। इसके बाद है छायावाद, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा, सुमित्रानंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो पहले से ही आप इन सभी साहित्यकारों को, कवियों को जानते हैं और अब तो आप जब से मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं तुरंत आपके दिमाग में इनकी रचनाएं भी गूंजना शुरू कर दी होंगी। जैसे महावीर प्रसाद द्विवेदी का मैं नाम लूंगा तो सरस्वती जरूर आपके दिमाग में आना चाहिए। इसी तरीके से श्रीधर पाठक, अयोध्या सिंह उपाध्याय, प्रिय प्रवास, कहने का मतलब है कि तुरंत गूंज जा रही हूं। प्रगतिवाद, अब प्रगतिवाद में देखिए पंत को भी रखा है, कामा नहीं दिया है। निराला, नरेंद्र शर्मा, केदारनाथ अग्रवाल, नागार्जुन। वैसे तो पंत का नाम हम पंत और निराला का नाम छायावाद में मुख्य रूप से देखते हैं, लेकिन यहां पर इसलिए नाम दिया गया है कि जितने भी छायावादी कवि थे, क्योंकि जो जयशंकर प्रसाद है उनका तो देहांत उन्नीस सौ सैंतीस में हो गया, तो अब वो अपने विचारधारा में बदलाव ला नहीं सकते जब दुनिया में है ही नहीं। तो महादेवी जो थी छायावाद के बाद वो कविताएं लिखना ही बंद कर दी और वो गद्य की तरफ जाना शुरू कर दी। लेकिन छायावाद के दो ऐसे कवि हैं, पंत और निराला, जिन्होंने कि बाद में उनके विचारधारा में परिवर्तन हुआ। निराला जैसे प्रगतिशील कविताएं लिखना शुरू कर दिए, पंत भी अरविंद दर्शन से प्रभावित हुए और इनमें काफी विविधता रही है, तो इनका नाम देखिए प्रगतिवाद में भी रखा गया है। बाकी जितने भी कवि यहाँ पर हैं वो मुख्य रूप से प्रगतिवाद के कवि हैं। इसमें एक दो कवि छूट भी गए हैं, जैसे त्रिलोचन का नाम इसमें होना चाहिए था लेकिन नहीं है। ठीक है, चलिए प्रयोगवाद आपको पढ़ना है। प्रयोगवाद में मुक्तिबोध, नेमीचंद जैन, भारत भूषण अग्रवाल, प्रभाकर माचवे, गिरजा कुमार माथुर, ठीक है, इसके बाद हो गए रामविलास शर्मा, अज्ञेय। तो आप नहीं देख रहे हैं कि तार सप्तक के पहले जो तार सप्तक है पहला, उसके सभी कवि हैं।
तुरंत नाम आपके दिमाग में आ गया होगा कि जितने भी नाम दिए गए हैं, अगर इसमें लिख दिया होता कि तार सप्तक के कवि, तो यही सारे लोग आते। तो मुक्तिबोध हम लोग पढ़ते आए हैं, भूल गलती और आ, मैंने ब्रह्म राक्षस कविता पढ़ाई हुई थी आप लोगों को, आगे पर भी बातचीत कर लिया है, ठीक है ना, इसमें भी करेंगे, लेकिन आपको मैं याद करवा रहा हूं। तो कहने का मतलब है कि जो प्रयोगवाद है उसमें जो तार सप्तक के कवि हैं, जो 1943 में प्रकाशित हुआ था, उन्हीं को पूरा पढ़ना है। इसके बाद नाम आता है नई कविता का। नई कविता में आपको भवानी प्रसाद मिश्र, नरेंद्र शर्मा, ठीक है, नरेंद्र शर्मा आप देख रहे हैं कि प्रगतिवाद में भी हैं, इसमें भी हैं, धूमिल, धर्मवीर भारती, शंभूनाथ सिंह। तो इसमें सबको आप जानते हैं, शंभूनाथ सिंह को थोड़ा अपेक्षाकृत आपने कम पढ़ा हो। तो नई कविता में ये प्रमुख कवि रहे हैं, साहित्यकार हैं, ठीक है। तो ये तो रहा आधुनिक काल में जो काव्य खंड से रिलेटेड पोर्शन था वो है, ठीक है ना। अब बात करते हैं कि गद्य में हमें क्या पढ़ना है, और यहां पर शीर्षक देखिए, गद्य साहित्य का विस्तृत अध्ययन। अभी तक बहुत जगहों पर आपने पढ़ा होगा सामान्य अध्ययन, यूपीएससी की इतनी बड़ी परीक्षा होती है उसको भी लिखा रहता है सामान्य अध्ययन, लेकिन यहाँ पर ईएमआरसी के जो भी सिलेबस बनाने वाले लोग हैं उन्होंने कोई रिस्क नहीं लिया है, बल्कि उन्होंने कहा गद्य साहित्य का विस्तृत अध्ययन। अब इसमें विस्तृत अध्ययन क्या करना है? गद्य एवं अन्य विधाओं का प्रारंभ, विकास, प्रमुख प्रवृत्तियां, प्रमुख साहित्यकार, रचनाएं, साहित्यिक विशेषताएं, भाषा शैली, निबंध, कथा साहित्य, उपन्यास और कहानी, नाटक, एकांकी, रेखाचित्र, संस्मरण, यात्रा वृत्तांत, आत्मकथा, जीवनी, पत्र, डायरी, आलोचना, रिपोर्ताज, इन सभी विधाओं का विस्तृत परिचय हमें पढ़ना है। अब विस्तृत कहा जा रहा है तो कहां से सवाल पूछा जाएगा ये कल्पना ही की जा सकती है। फिर भी आप इस विज्ञापन के पहले जितनी भी अलग-अलग परीक्षाओं की तैयारी किए थे वो सभी तैयारियां काम में आने वाली हैं, वो तैयारियां निरर्थक नहीं है। जो विद्यार्थी कई बार से परीक्षाओं में बैठ रहे होंगे, परीक्षाओं का अनुभव होगा, वो मेरी बात को ज़्यादा अच्छे से समझ रहे होंगे। घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं। वही सब किताबें काम में आएंगी जिसको कि मैंने चैनल पर कई बार बताया हुआ है कि कम समय में किस किताब को पढ़ें और अधिक समय में किस किताब को पढ़ें, ठीक है ना। तो ऐसे ही तैयारी करना है और बाकी मैं इस पे तैयारी कराऊंगा, आप लोगों को चिंता नहीं करना है। अब बताया गया ऊपर जितनी भी चीजें बताई गई हैं वो सब एक तरीके से देखा जाए तो ओ एम आर के लिए, यानी कि एमसीक्यू जो परीक्षाएं होंगी उनके लिए पूरी।
अब इसका दूसरा जो पार्ट यहाँ पर बताया गया है, इसको पढ़ने के बाद मुझे ऐसा लगता है कि कुछ प्रश्न ऐसे आएंगे जिनको कि आपको लिखना है, जो आपके पेन पेपर पैटर्न पर आधारित होंगे, जिसको कि हमने विज्ञापन के समय में आप सभी को बताया था। तो यहाँ पर देखिए, हिंदी साहित्य में लिखा काव्य साहित्य पर आधारित प्रश्न। निम्नलिखित कवियों की प्रसिद्ध काव्य रचनाओं में से लिए गए काव्यांशों पर आधारित सप्रसंग व्याख्या, भाव सौंदर्य, शिल्प सौंदर्य पर एक वस्तुनिष्ठ प्रश्न, दो विषय परक प्रश्न। अब देखिए विषय कैसे लिखा हुआ है, सारी चीजें आप लोगों के सामने मौजूद हैं। लेकिन हमें ध्यान में रखना है कि यहाँ पर काव्यांशों पर आधारित, ये काव्यांश कहाँ से दिए जाएंगे नीचे बताया गया है, घबराने की जरूरत नहीं आप लोगों को। काव्यांश दिए जाएंगे, उसको आपको बताना है, सब प्रसंग व्याख्या करनी है, भाव सौंदर्य बताना है, शिल्प सौंदर्य बताना है। इस तरीके के दो प्रश्न आपके लिए हो सकते हैं, ठीक है। तो लिखित भी है और इसी में वस्तुनिष्ठ भी है। तो अब ये क्वेश्चन पेपर देखने के बाद ही स्पष्ट हो सकता है कि किस तरीके के प्रश्न होंगे, ठीक है ना। फिलहाल अपने दिमाग में आपको रखना है कि हमें एमसीक्यू के दृष्टिकोण से भी तैयारी करनी है और साथ में पेपर, पेन पेपर पर आधारित जो भी हमें लिखना होता है, क्योंकि कई आप देखेंगे पीएचडी के एंट्रेंसेज आप लोग दिए होंगे, क्योंकि यहाँ पर तो हर कैटेगरी के बच्चे जुड़े हुए हैं, प्रवक्ता से लेकर असिस्टेंट प्रोफेसर, यूजीसी नेट सभी के जुड़े हुए हैं। और ये नौकरी वाला फॉर्म है तो जाहिर सी बात है कि अन्य तैयारियां करते हुए इसमें भी आपको अपने भाग्य को आजमाना पड़ेगा, वरना बहुत कंपटीशन बढ़ गया है, ठीक है ना। तो पीएचडी में आप देखेंगे कई जगहों पे कि एमसीक्यू भी रहता है और साथ में कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी रहते हैं, ठीक है ना। तो उसी पैटर्न पर है। अब यहाँ पर बता दिया गया है कि कहाँ से आपको सवाल पूछे जाएंगे। सवाल वहीं से पूछे जाएंगे जिन कवियों के बारे में हमने ऊपर में बात की है। अमीर खुसरो, विद्यापति, सूरदास, तुलसीदास, कबीरदास, जायसी, मीराबाई, रसखान, घनानंद, बिहारी लाल, भारतेंदु, मैथिली शरण गुप्त। अब बताइए, अगर आप इंटरव्यू देने जाएंगे, घनानंद को गलत लिख देंगे तो इंटरव्यू में बैठने वाले एक्सपर्ट्स बोलते हैं कि आप काम से गए, लेकिन यहाँ पर कोई ये एक्सपर्ट ही ना देखे होंगे इसको, लेकिन अब कुछ कहा नहीं जा सकता है। मैथिली शरण गुप्त, इसको देख के कितने बच्चे गलत लिख सकते हैं। तो खैर हमारा काम है उसको हम देख लेते हैं।
तो जितने भी कवि हैं आप देख रहे हैं, भवानी प्रसाद मिश्र, अज्ञेय इत्यादि, संकेत दिया गया है। बहुत मजेदार बात है कि संकेत दे दिया गया है कि एमए तक के पाठ्यक्रम में पढ़ी उपरोक्त कवियों की प्रसिद्ध कविताएं। जैसा कि हमने बताया था कि ये जो विज्ञापन निकला है वो एमए प्लस बीएड। कुछ विद्यार्थी कमेंट्स करके कह रहे हैं कि मैं बीएड फाइनल ईयर में हूँ, अपीयरिंग में हूँ, तो फॉर्म भर पाऊंगा कि नहीं। यहाँ पर बता दिया गया कि आपका एमए और बीएड दोनों कंप्लीट होना चाहिए, तभी इस फॉर्म को आप अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी काव्यांश आएंगे आपको परीक्षा में, वो एमए में आप कहीं ना कहीं पढ़े होंगे। तो याद कीजिए कि अमीर खुसरो में के एमए में आपने क्या पढ़ा होगा, विद्यापति का आपने पदावली पढ़ा होगा, सूरदास का भ्रमर गीत सार पढ़ा होगा, तुलसीदास का उत्तरकांड पढ़ा होगा या रामचरितमानस का कोई कांड पढ़ा होगा, कबीरदास के दोहे पढ़े होंगे, जायसी पद्मावत पढ़े होंगे, ठीक है, मीराबाई के कुछ गीत पढ़े होंगे, रसखान घनानंद के भी गीत पढ़े होंगे, बिहारी लाल के दोहे, भारतेंदु मैथिली शरण गुप्त की भारत भारती साकेत पढ़े होंगे। आपको रिवाइज करना है, ठीक है। इसी तरीके से जयशंकर प्रसाद की कामायनी, निराला की राम की शक्ति पूजा, मुक्तिबोध की अंधेरे में पढ़े होंगे आप, और बाकी कवियों की जो छिटपुट रचनाएं हैं उनको पढ़े होंगे। अज्ञेय के बारे में बात करें तो नदी के द्वीप, असाध्य बीड़ा इत्यादि पढ़े होंगे। तो एक बार एमए के खासतौर से मैं यही कहूँगा कि जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं उनके सिलेबस को एक बार जरूर आप टच कीजिए, देखिए कि एमए में क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है ना। या फिर आप अपने जो भी विश्वविद्यालय से यूजी और पीजी किए होंगे उसके सिलेबस को देखिए। कहने का मतलब है कि आपका जो एमए में पढ़ा हुआ चीज है वो अभी निरर्थक नहीं हुआ है, ठीक है ना। अब बात करते हैं कि इसी में गद्य लेखकों की चर्चा की गई है कि निम्नलिखित गद्य लेखकों की प्रसिद्ध रचनाओं में से व्याख्या से संबंधित अंश, आशय स्पष्टीकरण एवं भाषा प्रश्न शैली पर आधारित प्रश्न होंगे और वैसे ही होंगे। सप्रसंग व्याख्या करना होगा, आशय स्पष्टीकरण करना होगा और दो प्रश्न इस तरीके से रहेंगे। और इसमें नाम भी बता दिया किसका किसका रहेगा, जैसे भारतेंदु हरिश्चंद्र, रामचंद्र शुक्ल, प्रेमचंद, जैनेन्द्र कुमार, हजारी प्रसाद द्विवेदी, धर्मवीर भारती, रामविलास शर्मा, निर्मल वर्मा, फणीश्वरनाथ रेणु, कृष्णा सोबती, भीष्म साहनी, शेखर जोशी, विष्णु खरे, ममता कालिया, इन लोगों का नाम दिया गया है। अब जैसे आपके दिमाग में आ रहा होगा कि भारतेंदु का क्या पढ़ना होगा, तो जैसे इसमें हो गया अंधेर नगरी का, ठीक है, इसी तरीके से भारतवर्ष उन्नति कैसे हो सकती है।
भारत दुर्दशा, जो भी आपने पढ़ा है। रामचंद्र शुक्ल का आप बता सकते हैं श्रद्धा भक्ति कविता क्या है, इसको आपको विशेष तौर पर पढ़ के जाना होगा। प्रेमचंद का गोदान, जैनेन्द्र की किसी कहानी या उपन्यास का, हजारी प्रसाद द्विवेदी के ललित निबंध, कुछ भी आ सकते हैं इसमें। धर्मवीर भारती का जैसे कि अंधायुग हो गया, रामविलास शर्मा के कुछ निबंध हो सकते हैं, निर्मल वर्मा की कोई कहानी हो सकती है, फणीश्वरनाथ रेणु का उपन्यास हो सकता है। तो इसी हिसाब से हमें तैयारी करना है। अब यहाँ पर बताया गया है कि कवियों और लेखकों के व्यक्तित्व एवं औचित्य, ऐसा शब्द मैंने कभी नहीं देखा है, आप लोग देखे होंगे जरूर बताइएगा। व्यक्तित्व एवं कृतित्व यहाँ पर अगर होता तो ज्यादा सही होता। तो कवियों और लेखकों के व्यक्तित्व एवं कृतित्व पर आधारित एक प्रश्न जिसके पांच भाग होंगे। यह प्रश्न हिंदी साहित्य के प्रसिद्ध कवियों एवं लेखकों के जीवन परिचय, साहित्यिक रचनाएं एवं भाषा शैली पर आधारित होंगे। तो अब तक जो हमने सिलेबस पर बातचीत की है उससे ये लगने लगा होगा कि ये जो एग्जाम होगा उसमें बहुत विविधता है। आपको एमसीक्यू आधारित भी क्वेश्चंस को तैयार करने हैं, आपको सब्जेक्टिव तौर पर भी तैयार करने हैं, और कुछ तो पॉइंट ऐसे दिए हुए हैं कि जिनको आपको एमए के आधार पर जो भी आपने पढ़ाई की है, क्योंकि एमए का सिलेबस हर जगह का अलग अलग है, डीयू का अलग है, जेएनयू का अलग है, बीएचयू का अलग है, जेपीयू का अलग है जहां मैं कार्यरत हूं, और आप लोग अलग अलग जहां पर पढ़े होंगे सबका अलग अलग है, लेकिन कुछ कॉमन चीजें होंगी, वही कॉमन से ही सवाल आएगा। तो आपको कॉमन तैयारी ही करनी है, बहुत घबराने की जरूरत नहीं है। मैं हूं तो कोई दिक्कत बहुत ज्यादा नहीं होगी। तो ये तो हो गया काव्य अंश और गद्य अंश पर। अब इसमें खंड ख दिया हुआ है। अभी तक जो मैं बातचीत कर रहा था वो खंड क पर कर रहा था। खंड ख में दिया है व्याकरण एवं रचना। व्याकरण को भी कई भागों में बांटा हुआ है, जिसे क में दिया है शब्द विचार एवं शब्द भंडार, शब्द भेद, अर्थ, रचना, स्रोत तथा प्रयोग की दृष्टि से शब्द भंडार। ये शब्द भंडार वही है जिस पर कि आपको इस चैनल पर बहुत अच्छी अच्छी वीडियोज मिल जाएंगी। भले वो वीडियोज पुरानी हैं लेकिन आपकी तैयारी में बहुत काम आने वाली हैं। शब्द भंडार जिसमें तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज ये सब आती हैं, और जो आ, जैसे पुर्तगाली हो गया, स्पेनिश हो गया, चाइनीज हो गया, ठीक है, अरबी, फारसी, वो सब आपको तैयार करके जाना है। और शब्द का निर्माण कैसे होता है इस पर मैंने बहुत विस्तार से बातचीत की है, अच्छे ढंग से बातचीत की है, तो वहां से आप देख सकते हैं। और बाकी तो इस पे मुझे बात करना ही है। पर्यायवाची, विपरीतार्थक, एकार्थी, अनेकार्थी, शब्द युग्म, शब्द निर्माण, उपसर्ग, प्रत्यय, समास।
अगर आप मेरे चैनल पर जाएंगे तो पुरानी वीडियोज आपको मिल जाएंगी। प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं आप सभी से कि थोड़ा बहुत अगर विश्वास करते हैं तो खंगाल खंगाल कर देखिए, खोज खोज कर देखिए। मैंने प्लेलिस्ट भी बनाई है और आप ही लोगों के लिए बनाई है। मुझे बहुत पहले मालूम हो गया था कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल को पढ़ना कैसे है, उसके लिए हमें वीडियो जरूर बनानी चाहिए। हमने बनाया। हिंदी व्याकरण को दूरदर्शी ढंग से हमने विस्तार से बताने का प्रयास किया कि आने वाली परीक्षाओं में यहाँ से सवाल उठते रहते हैं, परीक्षार्थियों के लिए जरूरी है। तो देखिए, बिना पैसे का देखना है, बस आपको अपना कीमती समय यहाँ पर देना है। आ, उसका तो मैं कोई आ, मूल भी नहीं चुका सकता हूँ, ठीक है ना। तो अपने लिए पढ़िए। मेन मेरा उद्देश्य है कि आप लोग सक्सेस हों, क्योंकि यहाँ जुड़े हुए हैं तो सफल अगर होंगे तो ज़्यादा खुशी होगी, बाकी दुनिया में और कुछ चीज़ नहीं रखी हुई है। तो शब्द के बारे में हमने बात किया। पद विचार में पदबंध, पद परिचय, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, क्रिया विशेषण, पदबंध, प्रयोग, पद परिचय। अब इसमें आप देखेंगे कि कुछ वीडियोज पुरानी मिल जाएंगी, कुछ इसमें नए आ, आपको टॉपिक हैं तो उस पर मैं जरूर बात करूंगा, ठीक है। वाक्य विचार, देखिए एक चीज आप देख रहे हैं यहाँ पर, भाषा जो व्याकरण दिया गया है, इसमें जब आप पढ़ेंगे ना भाषा के अंग, तो इसमें शब्द, पद, वाक्य और अर्थ, ये चार चीजें आती हैं, तो इसमें उसी से जुड़ा हुआ है यहाँ पर। पद विचार हमने देख लिया। अब वाक्य विचार, वाक्य विचार में वाक्य संरचना, वाक्य भेद, अर्थ एवं रचना की दृष्टि से वाक्य परिवर्तन, वाक्य संश्लेषण, वाक्य विश्लेषण, इनको पढ़ना है। तो ये भी टॉपिक आपको इस चैनल पर मिल जाएंगे। सीयूईटी की परीक्षा के दौरान मैंने इस पर विस्तार से बातचीत की हुई है। आप लोग थंबनेल पर मत जाइए, थोड़ा बहुत अगर आपके सिलेबस से मिले तो आप पढ़ना शुरू कर दीजिए, ठीक है ना। संधि भी आपको पढ़ना है, जिसमें स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि पढ़ने हैं, इस पर भी आपको वीडियो मिल जाएगी। जो चीज मैं बार बार बोल रहा हूं कि आपको वीडियो मिल जाएगी, इससे आपको इरिटेट नहीं होना है, बल्कि मेरे और नजदीक आना है, ठीक है ना। विश्वास करेंगे तो आपको निश्चित तौर पर सफलता मिलेगी, वरना आपको भ्रमित करने वाले बहुत लोग हैं, आपको गुरु मंत्र देने वाले भी बहुत लोग हैं। लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है कि जो भी विद्यार्थी मुझे फॉलो करेंगे ठीक से, निश्चित तौर पर वो अपने मंजिल को प्राप्त कर पाएंगे। भटकना नहीं है आप लोगों को।
अब देखिए इसमें दूसरा पोर्शन दिया हुआ है अपठित बोध, जिसको कि हम लोग कई बार अपठित गद्यांश या पद्यांश भी कहते हैं। वो भी सवाल आपको यहाँ से आएगा। इसमें देखिए बताया गया कि काव्यांश पर आधारित प्रश्न, काव्यांश एक दे दिया जाएगा, उस पर आधारित प्रश्न रहेंगे। आपको ध्यान में रखना है कि प्रश्नों की संख्या कितनी रहेगी, 130 प्लस 20 था, कुल मिला के 150 है। लेकिन आपका जो विषय है उसमें प्रश्नों की संख्या 70 के आसपास में थी, 70 है। तो ये जो सिलेबस बनाया गया है इन्हीं 70 प्रश्नों के लिए ही बनाया गया है। तो किसमें कितने क्वेश्चन रहेंगे, अब ये तो पेपर सेट करने वाले ही हैं। आप देख रहे हैं कि EMRS का सिलेबस छोटा नहीं है, ये भी बड़ा है और इसमें काफी वेरिएशन है, विविधता से भरा हुआ है। काव्यांश हो गया, फिर हो गया गद्यांश, साहित्यिक और वर्णनात्मक। फिर इसमें दिया हुआ है तीसरा कि समसामयिक विषय, वर्णनात्मक विषय, सृजनात्मक विषय, साहित्यिक विषय। तो विषय गद्यांश का समसामयिक हो सकता है या फिर सृजनात्मक हो सकता है, वर्णनात्मक हो सकता है, किसी भी तरीके का हो सकता है। वैसे भी आप लोगों ने परीक्षाएँ दी होंगी तो जब भी परीक्षा में जो गद्यांश आता है वो बड़ा आपको ज्ञान देता है। गद्यांश पढ़ के लगता है कि हमने आज कुछ सीखा है, बहुत ही मोरल वाला गद्यांश रहता है, नैतिकता उसमें बहुत ज्यादा रहती है, तो उसी टाइप का रहेगा। काव्यशास्त्रीय अध्ययन भी आप लोगों को करना है। ये जो पार्ट है काव्यशास्त्र से रिलेटेड, लेकिन वो, वो वाला काव्यशास्त्र नहीं है जिसमें कि हम छह संप्रदाय को पढ़ते हैं, वैसा नहीं है। इसमें साहित्य का अर्थ क्या है, स्वरूप, उद्देश्य, इसके लिए मैं एक किताब आपको बताऊंगा, कमेंट्स बॉक्स में मैं इसको लिख दूंगा किताब, और वो टेलीग्राम चैनल में मेरे किताब है, पूरा उसी के सिलेबस को ही उठा कर रख दिया है, ठीक है ना। आ, उस किताब का नाम अभी थोड़ा सा मैं भूल रहा हूँ, लेकिन उसका नाम है साहित्य शास्त्र, ठीक है। साहित्य शास्त्र ये NCERT की किताब है और ये किताब ग्यारहवीं व बारहवीं के लिए बनाई गई थी। हालांकि अब इसका रूप थोड़ा सा बदल गया है, लेकिन इसका पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल में डाल दूंगा, वहां से आप लोग देख लीजिएगा। उसी को हूबहू उठा लिया है। मैं जब इसको देखा तो वही किताब मुझे तुरंत याद आई। तो साहित्य का अर्थ, स्वरूप, उद्देश्य पढ़ना है, साहित्य की विविध विधाएं, रस मीमांसा, सभी रसों का ज्ञान, काव्य की आत्मा के रूप में रस मीमांसा क्या है इसके बारे में, शब्द शक्ति के बारे में पढ़ना है, अभिधा लक्षणा व्यंजना, तो इससे भी रिलेटेड आपको मिल जाएगा लेक्चर, हमारे चैनल पर है। काव्य गुण, प्रसाद, माधुर्य, ओज, इन पर भी हमने चर्चा की है, काव्य दोष पर भी चर्चा की है, जरूर आप देखिए समय निकाल कर। छंद पर विस्तार से मैंने बातचीत किया है। देखा जाए तो ये सब ऑलरेडी पढ़ाए जा चुके हैं, लेकिन जब कोई नए सिरे से पढ़ाता है और उस परीक्षा के दृष्टिकोण से पढ़ाता है तो पढ़ने में एक अलग आनंद आता है। हर पुरानी चीजें अच्छी नहीं लगती हैं, मैं इस चीज को समझता हूँ, लेकिन समय की पाबंदी भी है, सिलेबस भी कवर करना है। और ये ऐसे सब टॉपिक हैं कि इसमें कॉन्सेप्ट अगर क्लियर हो तो आपको एक से अधिक बार पढ़ने की जरूरत भी नहीं पड़ती है। जैसे मैं बताऊं कि आप जान गए कि अभिधा मतलब सीधे सीधे कोई बात कही जा रही हो, लक्षणा जब कोई बात घुमाकर कही जा रही हो, मुख्य अर्थ में बाधा उत्पन्न हो रही हो, व्यंजना ऐसी कोई बात जो कि तीसरे अन्य अर्थ को प्रस्तुत कर रही हो तो व्यंजना, तो इसको तो बार बार रटने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। उसी तरीके से अन्य चीजें हैं, प्रसाद गुण क्या है, माधुर्य क्या है, ओज क्या है, छंद क्या है, काव्य क्या है, ये सब आपको इस चैनल पर अच्छी अच्छी वीडियो मिलेंगी, तो खंगाल कर देखिए। मैं बार बार आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। इसी में पढ़ना है आपको अलंकार। अलंकार के अंतर्गत शब्दालंकार, अर्थालंकार, उभयालंकार पढ़ना है। कुछ नए अलंकार हैं। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा नए अलंकार कौन से हैं। जैसे आपने पढ़ा होगा मानवीकरण अलंकार, इसको नया अलंकार कहा जाता है। एक अलंकार आपने पढ़ा होगा विशेषण विपर्यय अलंकार, ये लोग नए अलंकारों में हैं, ठीक है ना। तो ज्यादातर मानवीकरण अलंकार पूछा जाता है, तो इससे भट आपको बहुत तनाव में नहीं आना है कि ये नए अलंकार कौन से आ गए, ठीक है ना। तो अलंकारों पर भी हमने विस्तार से बातचीत किया है। आपकी तैयारी के समय भी मैं करूंगा, लेकिन पहले से आपको बता दे रहा हूं कि जहां आप जुड़े हुए हैं उसका बेस बहुत मजबूत है। हमने जब इस चैनल की नींव शुरू की थी तो पहले बेस पर ही काम किया था। हवा हवाई काम करना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है। अब खंड ग पर बात करते हैं। खंड ग, इसमें लेखन कौशल और पत्रकारिता से रिलेटेड बातें की गई। और जब आप केवीएस की तैयारी कर रहे थे तो उसमें एक किताब लगी हुई थी, अभिव्यक्ति और अभिव्यक्ति माध्यम, ऐसे कुछ करके उसका नाम था, मैं भूल रहा हूँ थोड़ा, ठीक है। अभिव्यक्ति माध्यम करके एक बुक थी जो कि बारहवीं कक्षा में थी, उसी का पूरा उठा लिया है। या फिर आपके पास प्रयोजन मूलक हिंदी की किताब होगी, दंगल झाल्टे या फिर विनोद गोदरे की, तो उस किताब से भी आप इसको कंप्लीट कर सकते हैं पूरा। तो लेखन कौशल और पत्रकारिता, इसमें आपको पत्रकारिता पढ़ना है। सीयूईटी के दौरान भी हमने बताया था।
प्रिंट माध्यम, समाचार संपादकी, रिपोर्ट, आलेख, फीचर लेखन, साक्षात्कार, रेडियो दूरदर्शन के लिए लेखन, विज्ञापन लेखन, उद्घोषणा, स्वागत भाषण, संगोष्ठी संचालन, ठीक है, ये सब पढ़ना है। इसके बाद व्यवहारिक लेखन में आपको पढ़ना है व्यवहारिक हिंदी का स्वरूप, सब प्रयोजन मूलक हिंदी से रिलेटेड है, नीचे लिखा भी है। प्रयोजन मूलक हिंदी और उसके विविध आयाम, कार्यालय हिंदी और उसके विविध आयाम, प्रतिवेदन, अर्थ, प्रमुख तत्व, विशेषताएं, प्रकार, प्रतिवेदन लेखन, ठीक है ना, ये सब पढ़ना है। कार्यसूची, कार्यसूची तैयार करने का नमूना, ये नया टॉपिक है, इस पर मैं बात करूंगा। कार्यवक्षता स्वरूप निर्माण, ये भी नया है, इस पर भी बात करेंगे, ठीक है। इसके बाद जो तीसरा पॉइंट है, सृजनात्मक लेखन एवं मौलिक अभिव्यक्ति पर एक विषय परक प्रश्न, कविता, कहानी, लघु कथा, डायरी लेखन आदि के रूप में दिए गए विषय पर कविता, लघु कथा संबंधी मौलिक रचना आपको करनी है। कविता का कविता में रूपांतरण कैसे होता है, अनुभवों के आधार पर लेखन, जिसको कि हम संस्मरण, आत्मकथा, जीवनी भी कह सकते हैं, उसी में है। मतलब मौलिक अभिव्यक्ति, ये नहीं है कि आपने कोई किताब रट ली और तुरंत जाके एग्जाम में बैठ गए। यहाँ पर कुछ नया करने की कोशिश कर रहा है EMRS, ठीक है ना। सिलेबस में सारी चीजें हैं, आप देख लीजिए। अब क्योंकि सवाल है कि 70 प्रश्न ही पूछे जाने हैं, उसमें से कितना किस इकाई से आएगा कुछ नहीं कहा जा सकता है। पता चला कि लंबा चौड़ा इतना सिलेबस है और आ गया एकदम ट्रेडिशनल पारंपरिक ढंग का, तो इतना मेहनत से हम सभी यहाँ पर बातचीत कर रहे हैं, लेकिन परीक्षा के पहले तो हमें सरसरी निगाह से या फिर एक निगाह से तो देख कर जाना ही पड़ेगा, ठीक है। अब एक दिया हुआ है इसमें, विभिन्न दक्षताओं के विकास हेतु एक विषय परक प्रश्न, वार्तालाप की दक्षता के विकास हेतु संवाद लेखन, कोई भी समसामयिक विषय द्वारा कहानी कविता लेखन। जैसे बेरोजगारी पर आपको कविता लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि बेरोजगारी आप लोगों के ज़्यादा नज़दीक है, या फिर कोई समसामयिक मुद्दा हो, विषय हो, उस पर आप कैसे मौलिक रूप से सोचते हैं लिखने के लिए, लिखना पड़ेगा जिस हिसाब से सिलेबस में बताया जा रहा है, ठीक है ना। तो यही इसका पूरा सिलेबस था, हमने विस्तार से बातचीत कर ली। उम्मीद है कि बहुत सारी चीज़ें आपकी क्लियर हुई होंगी, क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, क्या अब तक हमने पढ़ लिया है, क्या हमारे लिए नया है, सारी चीज़ें आपके दिमाग में कौंध गई होंगी। बाकी जैसे एग्जाम डेट आएगी तो हमारा दिमाग वैसे ही फास्ट काम करना शुरू कर देता है। मैं बार-बार कभी-कभी सोचता हूँ कि जो दिमाग होता है वो अपने समय के अनुसार ही काम करता है। अगर आप आज ही से शुरू कर देंगे तो ऐसा नहीं है कि आप परीक्षा की तैयारी में बढ़त बना लेंगे। एक समय विशेष में आने के बाद ही दिमाग ज़्यादा फास्ट काम करता है। और उन विद्यार्थियों से पूछिए, अब तो पहले जब ग्यारहवीं बारहवीं में मैं पढ़ता था तो हमारे जो साइंस की किताबें हुआ करती थी बड़ी मोटी-मोटी होती थी, मतलब ग्यारहवीं और बारहवीं की एक ही में होती थी। लेकिन अगर कोई पढ़ने वाला है तो ग्यारहवीं में ही पूरा पढ़ सकता है, नहीं तो बांट बांट के इसको पढ़ा जा सकता है। लेकिन जब हम एग्जाम देने जाते थे तो मिक्स करके ही सवाल आता था और उन किताबों को हम एग्जाम के एक दिन पहले पूरा पलट लेते थे। और वही दिमाग जो कभी काम नहीं करता था, एग्जाम के पहले एकदम पूरा फास्ट काम करता था। तो मैं जानता हूँ कि दिमाग जो है उसको पता है कि कब मुझे वर्क करना है, कब वर्क नहीं करना है। तो इसलिए आराम से रिलैक्स होकर धैर्य बनाकर आप तैयारी कीजिए, अपने स्वास्थ्य पर जरूर ध्यान में रखिए, ठीक है। स्वास्थ्य सही रहेगा, सब कुछ सही रहेगा। तो उम्मीद है कि मेरी बातें आपको समझ में आ गई होंगी, सिलेबस भी आपको समझ में आ गया होगा। और पहले आप फॉर्म को अच्छे से भरेंगे, इसके बाद तैयारी में लग जाएंगे और मैं भी आपके साथ कदम से कदम मिलाकर चलने की कोशिश करूंगा। तो कमेंट्स कर कर जरूर बताइएगा कि ये प्रयास आप सभी को कैसा लगा। आप लोग देखने के लिए तो देख रहे हैं, लेकिन इस चैनल का थोड़ा सा प्रचार प्रसार भी कीजिए तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।